Hello guys, I open harem in hell के एपिसोड 25 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है टॉप manga explains, उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैंने उस पर न्यू मांगा स्टार्ट करी है जिसका नाम है rebirth of the strongest sword god, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इसलिए चेकआउट करना मत भूलिएगा। और दोस्तों इस एपिसोड में किंग ऑफ हेल गेम के जितने भी टॉप के प्लेयर होते हैं वो सारे दिखाई देंगे आपको। तो इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है जैसे वो येलो स्प्रिंग वॉर्म अपने हीरो के एकदम क्लोज आ जाता है अटैक करने के लिए, तभी जो उसके दोनों ब्रेसलेट होते हैं ब्लैक एंड व्हाइट गॉडीज, उसको बचाने के लिए वहां पर एक प्रोटेक्टिव बैरियर बना देती हैं, जिस चीज से येलो वॉर्म आके टकरा जाता है। और तभी वहां पर अपने आप को ऐसे देखकर अपना हीरो मन में सोचता है, मेरे हाथ तो अपने आप ऊपर हो गए, आखिरकार ये कैसे हो सकता है। और तभी हमें पता चलता है जो अपने हीरो के हाथ में ब्लैक एंड व्हाइट ब्रेसलेट होते हैं, जो गॉडीज होती है उसके अंदर, उन दोनों ने वहां पर अपने हीरो को अपनी पावर को यूज करते हुए बचा लिया होता है। जैसे वो येलो स्प्रिंग वॉर्म उनके प्रोटेक्टिव बैरियर से टकराता है तो उस प्रोटेक्टिव बैरियर से टकराने से येलो स्प्रिंग वॉर्म की वन एचपी घट जाती है और वो येलो स्प्रिंग वॉर्म पीछे की तरफ चला जाता है। अपने ब्रेसलेट की इतनी ज्यादा पावर को देखने के बाद में जो अपना हीरो होता है बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और तभी चिल्ला के कहता है, ये तो सच में बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और फिर येलो स्प्रिंग वॉर्म की तरफ देख के चिल्लाते हुए कहता है, अरे ओ छोटे कीड़े, तुम आ जाओ, इस बार मैं तुम्हें हथौड़े से मार डालूंगा। उसकी ये बात सुनने के बाद में जो येलो स्प्रिंग वॉर्म होता है वो बहुत ज्यादा गुस्सा जाता है और अपने हीरो को गुस्से में घूर के देख रहा होता है। और फिर इस बार वो अपने हीरो के ऊपर मुंह से अटैक नहीं करता दोस्तों, वो जिस तरह से सांप कुंडली मारता है अपने शिकार को मारने से पहले, उसी तरह से अपने हीरो को अपनी बॉडी से चारों तरफ से लपेट लेता है उसको खूब जरा जकड़ने के लिए। उस येलो वॉर्म के इस तरह का अटैक को देखने के बाद में जो अपना हीरो होता है शॉक्ड हो जाता है और तभी चिल्ला के कहता है, क्या ये तो मेरे प्रोटेक्टिव बैरियर को तोड़ना चाहता है। जब वो येलो स्प्रिंग वॉर्म ऐसा कर रहा होता है, दूर खड़ी हुई सुंदरी अपने हीरो उसको देख रही होती है एक पहाड़ी के ऊपर से। तभी सुंदरी चिल्ला के कहती है, जियांग जियाओ। और हमको पता चलता है वो जो येलो स्प्रिंग वॉर्म होता है उसने अपने हीरो को चारों तरफ से जकड़ लिया होता है, कुंडली मार ली होती है, जिसको फील करते हुए अपना हीरो कहता है, धत तेरे की, लगता है मैंने कुछ ज्यादा ही बकचोदी कर दी। और हमें दूसरे साइड में दिखाया जाता है जो उसके ब्रेसलेट गॉड होते हैं उसको बचाने की कोशिश कर रहे होते हैं और हमको पता चलता है उसको बचाने के लिए वो अपनी पावर को यूज करते हुए दोनों वहां पर प्रोटेक्टिव बैरियर को बढ़ाने की कोशिश कर रही होती हैं ताकि अपना हीरो वहां पर जकड़ के मर ना जाए। और दोस्तों कुछ भी कहो, जो इन दोनों गर्ल्स के ऊपर टैटू बना है वो एक नंबर झकास का लग रहा है। जब वो दोनों अपने हीरो को बचाने की कोशिश कर रही होती है तभी दिखाते हैं जो येलो स्प्रिंग वॉर्म होता है अपने हीरो की बातों के कारण बहुत ज्यादा ही खिसिया जाता है, जिस कारण से वो अपने मुंह में एक एनर्जी का बॉल बनाना स्टार्ट कर देता है अपने हीरो के ऊपर अटैक करने के लिए। और उस एनर्जी बॉल के अंदर से बहुत ढेर सारी इलेक्ट्रिसिटी निकल रही होती है, जिसको देखने के बाद में अपने हीरो की बुरी तरह फट चुकी होती है।
जैसे ही वो फायर वॉर्म अपने हीरो के ऊपर अटैक करने वाला होता है, तभी दिखाते हैं कोई उसके ऊपर दूर से एक बहुत बड़ा फायर अटैक कर देता है, जिस चीज के कारण जो येलो वॉर्म होता है उसके वहाँ पे चोट लग जाती है और जो वो अटैक करने वाला होता है वो वहाँ पे रुक जाता है। और तभी हमको पता चलता है ये कोई और नहीं अपनी सुंदरी होती है, जो कि अपनी डार्लिंग अपने हीरो को मरते हुए नहीं देख पाती और जिस कारण से वो वहाँ पर अपनी फायर एट्रीब्यूट को यूज करते हुए उस येलो स्प्रिंग वॉर्म के ऊपर अटैक करते हुए चिल्ला के कहती है, तुम छोटे कीड़े, तुम्हारा अपोनेंट केवल वो अकेला नहीं है। जैसे अपना हीरो सुंदरी को देखता है कि उसने वहाँ पर उसको बचा लिया, सौभाग्य से इतने भयानक मोड़ पर मेरे टीममेट ने मेरे पिछवाड़े को फटने से बचा लिया और अब मुझे खुद को फ्री करने का कोई रास्ता खोजना होगा। मुझे जल्द से जल्द जो इसने मुझे जकड़ के रखा है इससे फ्री होना होगा। तभी वो अपने दोनों ब्रेसलेट को देखते हुए अपने मन में सोचता है, मेरे ब्रेसलेट में पक्की तौर पे मुझे इस जगह से फ्री कराने की क्षमता है, लेकिन इसके बजाय वे केवल मेरी सुरक्षा ही क्यों कर रहे हैं? इसका मतलब ये है कि उनका काम मुझे मरने नहीं देना है, लेकिन उस काम में मुझे मजबूत बनाना शामिल नहीं है। सुंदरी जब वहाँ पे अटैक कर रही होती है तभी अपने हीरो की तरफ देखती है कि वो अभी तक फ्री नहीं हुआ है, जिस चीज को देखते हुए थोड़ा वो शॉक्ड हो जाती है और तभी उसकी निगाह कहीं और जाती है और वो देखती है कि अरे ये क्या। और हमको पता चलता है वहाँ पर अपनी असिस्टेंट गर्ल लिंग येमिंग आ गई होती है अपनी टीम के साथ में और तभी उस टीम का बॉस जो होता है वो चिल्ला के कहता है, दा शाओ और तुम ट्रैश छिप जाओ, बाकी सब मेरे साथ आओ। जब अपनी असिस्टेंट गर्ल आगे बढ़ रही होती है तभी वहाँ पर सुंदरी को देख के शॉक्ड होते हुए कहती है, क्या ये तो वही है? और अपनी सुंदरी भी असिस्टेंट गर्ल को देखते हुए कहती है, आखिरकार वो यहाँ आ गई। और तभी हमको पता चलता है जितने भी वहाँ पर टीम आई होती है सारी की सारी येलो स्प्रिंग वॉर्म के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देती है, जिस चीज के जिस चीज के इफेक्ट के कारण येलो स्प्रिंग वॉर्म की एक एक एचपी माइनस हो रही होती है। जब येलो स्प्रिंग वॉर्म एक चीज देखता है तो गुस्साते हुए अपने मुंह में फिर से उसी एनर्जी बॉल को गैदर करते हुए उनके ऊपर अटैक करने के लिए रेडी कर रहा होता है। और इस बार हमें पता चलता है जो उसका एनर्जी बॉल होता है वो वहां पर उन लोग के ऊपर बहुत ज्यादा डैमेज देता है, जिसके इम्पैक्ट के कारण वो सारे के सारे वहां पर उछल के इधर उधर धम धम गिर रहे होते हैं। और तभी हमको पता चलता है जो अपने असिस्टेंट गर्ल की टीम का जो कैप्टन होता है वो वहाँ पर बहुत ज्यादा घायल हो जाता है और तभी गुस्साते हुए कहता है, आखिरकार यहाँ पर क्या गलत हो रहा है और वो हम पर अटैक क्यों करने लगा? अगर तुम दोनों अपने टीममेट को कवर नहीं कर सकती हो तो तुम्हारे हाई लेवल पे होने का क्या मतलब है? और हमको पता चलता है जो उनके कैप्टन की एचपी होती है वो टेन परसेंट बचती है खाली। कैप्टन की ये बात सुनने के बाद में जो उसकी गर्लफ्रेंड होती है वो वहाँ पर उदास होते हुए अपनी असिस्टेंट गर्ल से कहती है, जियाओ लेंग चलो हम दोनों साथ में हमला करते हैं, वरना हमारे जो बहुत ज्यादा टैलेंटेड टीममेट हैं हम पर बहुत ज्यादा गुस्सा होते रहेंगे। उसकी ये बात सुनने के बाद में जो असिस्टेंट गर्ल होती है वो वहाँ पर शॉक्ड होते हुए कहती है, लेकिन मैं अपने कैप्टन की ये बात सुनने के बाद में जो वहाँ पर आर्चर होता है वो वहाँ पर चिल्ला के कहता है, कैप्टन दूसरे खिलाड़ियों को भी बाहर कर दिया गया है।
वहाँ पे जितने भी प्लेयर होते हैं जो बच गए होते हैं वो सारे के सारे येलो स्प्रिंग वॉर्म के ऊपर अटैक करते हुए कहते हैं, आखिरकार इस कीड़े की हेल्थ कितनी ज्यादा है, लेकिन इतने लोगों के साथ में हम अभी भी इसे मार सकते हैं। और हमें दिखाया जाता है येलो स्प्रिंग वॉर्म के ऊपर अटैक करते हुए वहाँ पे बस उसकी एक एक परसेंट एचपी माइनस हो रही होती है। तभी वहाँ पे एक और प्लेयर बोलता है, चलो फिर देखते हैं कि आखिरी हिट इस पर कौन देता है, और अब आपके स्किल कैरेक्टर को परखने का समय आ गया है। जब वहाँ पे असेशन गर्ल वाली टीम के लोग जो इन सब की बातें सुनते हैं तो उनका कैप्टन वहाँ पर दर्द के मारे उठते हुए कहता है, आह, हमने उसके ऊपर पहले अटैक करने का मौका खो दिया है। वहाँ पे खड़ा हुआ उसका जो मेज होता है वो हैरान होते हुए कहता है, अरे बिल्कुल भी नहीं, देखो येलो स्प्रिंग वॉर्म के अंदर अभी भी बहुत ज्यादा हेल्थ है, अगर हम अपने समय पर ध्यान रखें और केवल उसकी थोड़ी एचपी होने पर ही उस पर हमला करें तो अभी भी हम उसको मारने का मौका दूसरों से छीन सकते हैं। जब मैजिशियन इस बारे में बात कर रहा होता है तभी हमको येलो स्प्रिंग वॉर्म को दिखाया जाता है। वो इतने ढेर सारे प्लेयर्स के अटैक के कारण बहुत ज्यादा गुस्साने लगता है और तभी वहाँ पर अपनी एक दूसरी स्किल रिलीज करते हुए वहाँ पर खूब तेज दहाड़ता है, जिस चीज के इम्पैक्ट के कारण वहाँ पर एक साउंड वेव रिलीज होती है और जितने भी प्लेयर वहाँ पे अटैक कर रहे होते हैं सारे के सारे अपने आप हवा में उड़ते हुए पीछे की तरफ चले जाते हैं। उसकी ऐसी पावर के कारण बहुत ढेर सारे प्लेयर वहाँ पे घायल होकर नीचे गिर जाते हैं, जिसमें से एक प्लेयर वही होता है दोस्तों जिसकी लास्ट एपिसोड में बिग हवा से नीचे गिर जाती है और तभी वो वहाँ पर इरिटेट होते हुए चिल्ला के कहता है, धत तेरे की, ये कमबख्त बहुत ज्यादा ताकतवर है, सौ से भी ज्यादा खिलाड़ी इसे घेर कर हमला कर रहे हैं और इसके बावजूद इसने केवल अपनी जरी सी हेल्थ को खोया है और मुझे लगता है कि इसे खत्म करने में बहुत ज्यादा समय लगेगा। और हमको पता चलता है उन दोनों की एचपी भी सिर्फ उस वॉर्म के रोर करने के कारण टेन परसेंट पहुंच गई होती है। जब अपना हीरो इतने ढेर सारे प्लेयर्स को देखता है तो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि अपना हीरो अभी भी उस येलो स्प्रिंग वॉर्म की कुंडली में जकड़ा होता है और तभी वहाँ पर हंसते हुए कहता है, येलो स्प्रिंग वॉर्म की जो कुंडली है अब ढीली हो रही है, क्योंकि उसे दूसरे लोगों पर हमला करने के लिए अपनी बॉडी को बहुत ज्यादा हिलाना पड़ रहा है। आखिरकार मैं बच गया। जब अपने हीरो ने ये चीज बोला होता है तभी हमको दिखाया जाता है जो येलो स्प्रिंग वॉर्म होता है उसकी खोपड़ी के ऊपर, मतलब अपर बॉडी के ऊपर बहुत ढेर सारी फायर से उसके ऊपर अटैक कर देता है, जिस चीज को देखने के बाद में अपना हीरो भी वहाँ पे शॉक्ड हो जाता है। इस तरह के अटैक को देखने के बाद में जो दूसरे प्लेयर्स होते हैं हैरान होते हुए कहते हैं, अरे गजब, क्या भयानक अटैक था, सिर्फ एक अटैक में उसकी 10 से 15% एचपी गायब हो गई, आखिरकार ये कैसे हो सकता है। दूसरा कहता है, अरे वहाँ देखो। और तभी हमें पता चलता है वहाँ पर एक बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्गर टीम अपेयर हो जाती है, सामने आ जाती है। और दोस्तों ये जो टीम होती है किंग ऑफ हेल गेम की टॉप टीम होती है। तभी हमें उन मेंबर के बारे में बताया जाता है जो व्हाइट बाल वाला लड़का होता है इसका नाम एंशिएंट लिटिल वोंग होता है और जो लड़की खड़ी होती है बगल में उसका नाम फॉर एवर गॉड ऑफ ओपई होता है। उन प्लेयर को देखने के बाद में जितने भी वहाँ पर प्लेयर दूसरे होते हैं वो हैरान होते हुए चिल्ला के कहते हैं, अरे देखो यहाँ तो जीप काटने वाली जेल के टॉप फाइव प्लेयर्स आ गए हैं। इससे ये पता चलता है कि वो सारे एक ही टीम के मेंबर हैं। और इसके बाद हमें उनके दूसरे टीममेट से इंट्रोड्यूस करा जाता है। और दोस्तों इनका नाम बड़ा अजीबो गरीब है तो आप प्लीज पढ़ लीजिएगा। और जो लड़का होता है वो देखने में टैंक लग रहा होता है क्योंकि उसके पीछे बैक पे एक शील्ड टंगी होती है और जो लड़की होती है ब्लैक बाल वाली, वो लड़की वहाँ पर मेज होती है क्योंकि वो अपने हाथ में एक बुक को पकड़े होती है। और तभी वहाँ पर उनकी जो आखिरी टीममेट होती है वो अपनी पावर को रिलीज कर रही होती है और हमको पता चलता है कि ये जो टीममेट होती है ये भी एक मेज होती है जो कि अपनी एक स्किल को यूज करते हुए बहुत ढेर सारी फायर पावर को रिलीज कर रही होती है। और ये जो टीममेट है दोस्तों रेड वाली, इसको ध्यान जरूर दीजिएगा क्योंकि आगे चलकर ये अपने हीरो की टीम में शामिल होने वाली है। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है उसको भी जाके सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.